स्टार प्लस के सबसे आगे चल रहे शो गुम है किसी के प्यार में अभी काफी कुछ हल चल देखने को मिल रही है जहां कुछ दिन पहले ही फान्स शवी और इशान के तलाग से दुखी हो गए थे तो वहीं अभ इशान को ये बात समझ में आ गई है कि वो रीवा से नहीं बलके सर्फ सबी से प्यार करता है और इसी के चलते वो कई बार सबी से बेचेन होकर मिलने भी पहुँचाय करता है तो वहीं ये सब देखकर रीवा दुखी हो रही है इशान रिवा से बादा कर लेगा कि अब सवी से नहीं मिलेगा लेकिन वो बार-बार अपने दिल की वज़ा से मजबूर हो रहा है कैसे भी करके इशान सवी के साथ रहने के बहाने तलाश रहा है ऐसे में अब शो में ये ट्विस्ट आने वाला है जो रिवा की जिंदगी में दुफान लाने का काम करेगा और रिवा फिल से इशान से दूर हो जाएगी जब शो में सवी और इशान एक दूसरे से दूर चले गए थे तो लोगों ने शो को लेकर सोशल मीडिया पर काफी नराज की जिताई थी कई लोगों ने तो जब इशान ने सवी को थपड मारा तो शो को ना देखनी का फैसला कर लिया था लेकिन इशान को थपड लगने के बाद शो में काफी कुछ नया मिला लेकिन अब ऐसी खबरे सामनी आ रही है जिसे सुनकर आप जूम उठेंगे सुनने में आ रहा है कि सवी और इशान एक दूसरे से प्यार का इसहार करेंगे यही नहीं बलकि दोनों मंदिन में शादी करके एक बड़ा धमाका भी करने वाले है वही ऐसी भी खबरे आ रही है कि जल्दी इशान शो छोड़ सकते है जी हाँ अभी तक कोई वज़ा साफ नहीं है लेकिन यह खबरे सामने आ रही है कि शान की जगा जल्द कोई नया स्टार आने वाला है हाला कि अभी तक शो के मेंकर्स के और से इसमें कोई सफाई नहीं आई है लेकिन जल्दी अगर कुछ होगा तो पता लगी जाएगा देखते रहें न्यूजवार्डेडी अप